इंदौर CHL care अस्पताल में ShortCircuit से लगी आग, धुआं भरने से मची अफरा तफरी। परिजनों ने कांच तोड़े, मरीजों को दूसरे वार्ड में किया गया शिफ्ट। नमस्कार, मैं हूं अंजना the khabardar news से। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। इंदौर के एलआईजी चौराहा स्थित CHL अस्पताल की पहली मंजिल पर बुधवार रात 10:30 बजे आग लग गई। इस वजह से अस्पताल में भगदड़ जैसे हालात बन गए। मरीजों को तत्काल दूसरे वार्ड में शिफ्ट किया गया। दूसरी मंजिल और ग्राउंड फ्लोर के परिजनों और मरीजों की आवाजाही रोक दी गई। सूचना मिलते ही FireBrigade के दो वाहन मौके पर पहुंचे, लेकिन इससे पहले ही स्टाफ ने आग बुझा दी थी। अस्पताल प्रबंधन के मुताबिक सभी मरीज ठीक हैं। हालांकि कई मरीजों को उनके परिजन ढूंढते रहे कि उन्हें किस वार्ड में शिफ्ट किया गया है। आग लगने का कारण ShortCircuit बताया जा रहा है। दरअसल एक मरीज को आईसीयू बेड पर शिफ्ट करने के दौरान वेंटिलेटर के स्विच में फॉल्ट हुआ था। इस वजह से कुछ देर में आईसीयू में इतना धुआं भर गया कि मरीजों को बाहर निकालकर तत्काल दूसरे वार्ड में शिफ्ट करना पड़ा। अफरा तफरी के बीच कई परिजन अपने मरीजों को ढूंढते रहे कि उन्हें कहां शिफ्ट किया गया है। इस कारण परिजन चीखते चिल्लाते रहे। परिजनों को वार्ड में नहीं जाने दिया गया। मरीजों को तत्काल दूसरे अस्पतालों में शिफ्ट करना पड़ा। जिस बेड पर शिफ्ट किया जा रहा था उसके पास नीरज और दूसरी तरफ राजाराम भर्ती थे। आग लगने के वक्त राजाराम के परिजन ग्राउंड फ्लोर पर थे। उन्हें पता ही नहीं था कि मरीज को कहां शिफ्ट किया गया है। वे चीखते चिल्लाते रहे। FireBrigade की टीम अस्पताल पहुंची, लेकिन तब तक अस्पताल के स्टाफ ने ही आग पर काबू पा लिया था। दूसरी मंजिल और ग्राउंड फ्लोर वाले फंसे। हॉस्पिटल के आईसीयू में धुआं उठने लगा था। स्टाफ और मैनेजमेंट कुछ समझ पाता इससे पहले ही पूरे आईसीयू में धुआं भर गया, जिससे मरीजों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी। नर्स और डॉक्टरों की टीम ने भर्ती मरीजों को दूसरे वार्ड में शिफ्ट करना शुरू किया, लेकिन वार्ड में धुआं भर जाने से आसपास दिखना मुश्किल हो गया था। आग पहली मंजिल पर लगी थी, इस वजह से ग्राउंड फ्लोर और दूसरी मंजिल के मरीजों और परिजनों को वहीं रोक दिया गया। उनका आना जाना भी प्रतिबंधित करना पड़ा ताकि भगदड़ जैसे हालात ना बने। परेशान मरीजों को अस्पताल प्रबंधन और पुलिस ने समझाने की कोशिश की कि उनके परिजन आग से प्रभावित नहीं हुए हैं। कांच तोड़ने से आई चोट। नीचे से धुआं देख मरीज के परिजन अशोक खतवासे दौड़कर वार्ड पर पहुंचे। यहां कांच तोड़ने के कारण उनके हाथ में चोट आ गई। इनका कहना है कि हमारी मौसी के लड़के का एक्सीडेंट हो गया था, दूसरी मंजिल पर उसका इलाज चल रहा था, हम अस्पताल में उसे देखने आए थे। जब नीचे आए तो यहां से देखा कि अचानक धुआं उठ रहा था और आग लगी हुई थी। दौड़कर अंदर पहुंचे तो सिर्फ दो गार्ड थे। गार्डों के पास किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं थी। उनको इमरजेंसी लाइट तक नहीं मिल सकी थी कि वह अंधेरे में देख सके कि कहां से क्या करना है। पूरे कमरे में धुआं भरा था, कुछ भी नहीं दिख रहा था। लोकल आदमी होने के कारण हमें पता था कि धुआं कैसे निकलेगा। हमने फौरन कांच तोड़ना शुरू कर दिया। इस वजह से हाथ में चोट आ गई। हालांकि अस्पताल में ही उनका उपचार भी किया गया। मरीजों को निकालते हुए कर्मचारी बेहोश हुआ। मरीजों को बचाने के लिए आईसीयू स्टाफ ने कड़ी मशक्कत की। कर्मचारी रईस मरीजों को बाहर निकालते निकालते बेहोश हो गया। उसे सीपीआर देकर होश में लाया गया।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।